हरे कृष्णा, जय श्री राधे। मैं आज आपको मेरे प्यारे बांके बिहारी जी की एक सच्ची घटना से रूबरू करवाने वाला हूँ। यह सच्ची घटना सुनने के बाद आपका प्रेम बांके बिहारी जी के प्रति और ज़्यादा बढ़ जाएगा। यह सच्ची घटना दिल्ली के एक छोटे से परिवार की है, जो हमेशा से भागवत कथा को सुनते हुए आ रहे हैं और उनके घर में हमेशा से ही भक्ति का काफ़ी ज़्यादा माहौल भी रहा है। यह घटना थोड़ी पुरानी है, करीबन 1957 की है। बिल्कुल सत्य घटना है बांके बिहारी जी की। वह पति पत्नी दोनों ही बिहारी जी के दर्शन करने vrindavan आया करते थे। उस समय जाने आने के लिए उतना साधन भी नहीं था। एक बार वो अपने परिवार वो छोटे बच्चों के साथ, एक बेटी और दो बच्चों के साथ vrindavan के लिए दिल्ली से ट्रेन में रवाना हुए और फिर वह मथुरा स्टेशन पर ट्रेन से उतरे। उस समय ज़्यादा साधन नहीं थे। स्टेशन से vrindavan जाने के लिए तांगे चलते थे। वह भक्त अपने बच्चों और पत्नी के साथ तांगे में बैठ गए और बिहारी जी के दर्शन के लिए vrindavan के लिए रवाना हो गए। जब वह तांगा बांके बिहारी जी के मंदिर के समीप पहुंचा तो आप लोगों को पता होगा, जब मेन गली से हम जाते हैं तो वहाँ एक पुलिस चौकी है और आज भी है। वहाँ तक ही पहले तांगा जाता था, उससे आगे तांगा नहीं जाता था। पैदल ही बांके बिहारी जी के मंदिर तक जाना पड़ता था। तो पुलिस चौकी पहुँचते पहुँचते तांगे को 1 बज गए थे और बांके बिहारी जी के मंदिर में आरती हो रही थी और वहाँ पर एक व्यक्ति आया और उनसे बोला कि आप बांके बिहारी जी के दर्शन करने आए हो? तो उन्होंने बोला हाँ, हम बांके बिहारी जी के दर्शन करने आए। तो उस व्यक्ति ने उनसे बोला कि आप जल्दी जाइए बाबूजी, नहीं तो मंदिर में आरती बंद हो जाएगी और बाद में आप बांके बिहारी जी के दर्शन नहीं कर पाओगे, तो आप जल्दी जाइए। जितना जल्दी जाओगे उतने जल्दी ही आपको बांके बिहारी जी के दर्शन होंगे, आपको प्रभु के दर्शन होंगे। तो वो फटाफट ये सोचने लगे। उनके पास इतना सारा सामान था और 3 बच्चे थे। अभी उनके साथ उनको करीबन 500-600 मीटर पैदल भी जाना था। तो उन्होंने सोचा कि अभी क्या करें। तो तांगे वाले ने उनसे बोला कि आप निश्चित हो जाइए प्रभु, आप बांके बिहारी जी के दर्शन कीजिए, बच्चों को और सामान को मेरे पास छोड़ जाइए, आप दौड़ कर जाइए और बांके बिहारी जी के दर्शन कर लीजिए। उन्होंने ऐसा ही किया। उनके तांगे वाले के ऊपर विश्वास करके वो बच्चों और तांगे को, सामान को वहीं पर छोड़कर चले गए और भाग कर गए और बांके बिहारी जी के दर्शन करने के लिए मंदिर पहुंच गए। मंदिर पहुंचते ही उन्होंने बांके बिहारी जी को प्रणाम किया, प्रभु का मनन किया, सब कुछ किया और बांके बिहारी जी के दर्शन भी किए। और उनकी आंख में आंसू बह रहे थे, वो भी प्रेम के। बांके बिहारी जी के प्रेम में उन दोनों के पति पत्नी की आंख से आंसू बह रहे थे। और इधर तांगे वाले के पास उसके 3 बच्चे थे और सामान थे। तांगे वाले के मन में पाप आ गया, बुरे ख्याल आने लगे। उसने सोचा कि इसमें सामान में ज़रूर कुछ पैसा वैसा वगैरह होगा और बच्चों को तो मैं घर पे ले जाके काम वगैरह सब कुछ करवाऊंगा। ऐसा सोचकर उसने वहाँ से तांगा दौड़ाया और तांगा दौड़ाते हुए वही आगे निकल गया। और इधर पति पत्नी दोनों बांके बिहारी जी के मंदिर में थे। तो तांगा दौड़ाते दौड़ाते वो रास्ते में गया, अचानक वहाँ पर तांगे के सामने एक बालक आ गया। बालक आते ही उसने तांगा रोक दिया और फिर वह बालक को हटाने के लिए तांगे से जो है नीचे उतर कर गया। तो उसने देखा कि वहाँ पर बालक ही नहीं है। और फिर वापस वो तांगे के ऊपर चढ़ा तो घोड़े वहाँ से आगे खिसक ही नहीं रहे थे, बिल्कुल आगे नहीं जा रहे थे। घोड़ों को ऐसा लग रहा था कि कोई शक्ति तो है जो उनके सामने खड़ी है। और इधर वो दर्शन करके बांके बिहारी जी के वापस पुलिस चौकी के पास आए तो उन्होंने देखा कि वहाँ पर नहीं तो तांगा वाला था, नहीं अपने सामान थे, नहीं बच्चे थे। यह देखकर दोनों बहुत रोए, बहुत रोए। तो आदमी लोगों ने वहाँ के ने समझाया कि आप ऐसा कीजिए, पुलिस चौकी सामने है, इसमें रिपोर्ट कर दीजिए। ऐसा करने पर उसकी पत्नी ने बोला, मैं मंदिर जाती हूँ बांके बिहारी जी के पास, प्रभु के पास, उनसे रिक्वेस्ट करने, और आप है ना पुलिस चौकी में जाइए, रिपोर्ट लिखवाइए। जो पत्नी बांके बिहारी जी के मंदिर गई, तब तक मंदिर बंद भी हो चुका था और वहीं पर गेट पर ही सिर पटाकर रोने लगी, हे प्रभु, हे मेरे दयालु प्रभु, जिंदगी भर मैंने आपकी सेवा की है, आपकी अर्चना पर पूजा की है, अगर सच में मैंने आपकी सच्चे मन से सेवा पूजा की हो तो आप मेरे बच्चों की रक्षा कीजिए, मेरे बच्चों की रक्षा कीजिए, हम कैसे जी पाएंगे उनके बिना, आप मेरे बच्चों की रक्षा कीजिए। ऐसा कर रही थी, रोती बिलख रही थी। तभी थोड़ी देर बाद में उसका पति भी, वो भक्त भी मंदिर पहुंच गया। दोनों की आंखों में बहुत ज़ोर से आंसू थे। तो अचानक कुछ ही टाइम के बाद में वो तांगे वाला वापस दौड़ते हुए तांगे को लेकर बांके बिहारी जी के मंदिर के उधर खड़ा करके और वह मंदिर पहुंच गया उसके बच्चों को लेकर और सामान को लेकर। वो बोला, बापूजी मुझे माफ़ कर दो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मैं लोभ लालच में अंधा हो चुका था, मुझे आप माफ़ कर दो, आगे से ऐसी गलती नहीं होगी। पर एक बात है, जब मैं रास्ते में जा रहा था एक बालक आया, मेरे तांगे के आगे खड़ा हो गया और जब मैं नीचे जाकर देखा तो बिल्कुल गायब हो चुका था। तो जो भक्त था उनकी वाइफ समझ गई ये ज़रूर मेरी भक्ति का ही फल मुझे मिला है, वो कोई और नहीं था, मेरे प्रभु ही थे, मेरे बांके बिहारी जी थे। आज उनकी कृपा से मेरे बाल बच्चे मुझे वापस मिल गए, मेरे सामान वापस मिल गए। मैं ज़िंदगी भर इनकी आभारी रहूँगी, जब तक जीऊँगी तब तक मैं इनके यहाँ पर दर्शन करने आती रहूँगी। सच में बांके बिहारी जी बहुत दयालु हैं। अगर सच्चे मन से भक्त उनकी सेवा पूजा अर्चना करते हैं तो बांके बिहारी जी उनकी रक्षा करने के लिए हर पथ पर खड़े हो जाते हैं, हर कांटों पे खड़े हो जाते हैं, हर जगह उनकी रक्षा करने के लिए जा रहे होते हैं। तो आप सच्चे मन से बांके बिहारी जी की सेवा पूजा अर्चना कीजिए, भगवान की सेवा कीजिए, ज़रूर एक न एक दिन आपको भी दर्शन देंगे और आपको जितनी भी समस्याएं होंगी उनसे बचाएंगे। तो अगर आज आपको यह सच्ची घटना बांके बिहारी जी की अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अगर नए हो तो नीचे राइट साइड में लाल कलर के बटन को दबाकर सब्सक्राइब जरूर करें ताकि अगली वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिले। तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री कृष्ण, जय बांके बिहारी।